प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 9 साल पूरे होने पर भारतीय जनता पार्टी महाजनसंपर्क अभियान शुरू कर रही है। इसी क्रम में तमाम केंद्रीय मंत्रियों की बात करी जाए या फिर पार्टी के तमाम बड़े पदाधिकारी गांव-गांव, घर-घर, शहर-शहर जा रहे हैं। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री हैं अरुण कुमार सिंह। आप तो लगातार सर लोगों के बीच में जा रहे हैं, महाजनसंपर्क अभियान हो रहा है, टिफिन बैठक हो रही है, विशिष्ट जनों के साथ, क्या माहौल क्या निकल कर आ रहा है सर?
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में नौ साल में ऐतिहासिक कार्य हुए हैं। गरीबों का कल्याण हो, शोषित वंचितों के कल्याण के लिए, किसानों के कल्याण के लिए बहुत सारे कार्य हुए हैं और इसलिए गरीब हो, शोषित हो, वंचित हो, प्रधानमंत्री जी को अपने मसीहा के रूप में दिखता है। नौ साल का कार्यकाल पूरा हुआ है। इसे नौ साल के उपलब्धियों को लेकर के जनता के बीच में जाना और जनता से संवाद करना और नौ साल का हिसाब किताब उनको देना और फिर प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में एक बार 2024 में सरकार बने, ऐसा लोगों से आग्रह करना। बहुत व्यापक जन समर्थन मिल रहा है। जहाँ भी जाते हैं वहाँ पे जब प्रधानमंत्री जी के कार्यकाल के बारे में बात करते हैं, हर दृष्टि से यह भरोसेमंद नेतृत्व है, निर्णायक नेतृत्व भी, बड़े-बड़े निर्णय लेने वाला नेतृत्व है, विश्वसनीय नेतृत्व है और त्यागी तपस्वी भी नेतृत्व है जो प्रधानमंत्री मोदी जी के रूप में मिला हुआ है। और देश की एक तस्वीर बदली है, हर क्षेत्र में सोचने का नज़रिया बदला है। अभी काम करने का स्केल, स्केल भी बढ़ा है, स्पीड भी बढ़ा है। हर क्षेत्र में, इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में हो, चाहे रोड हो, पोर्ट हो, एयरपोर्ट हो, ट्रेन हो, जितना 2014 तक जो काम हुए थे उससे कई गुना काम यह नौ सालों में हुए हैं।
मुझे लगता है सर तमाम योजनाएँ हैं आपके पास, उसमें कोई दो राय नहीं है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 9 साल को लेकर। विपक्ष भी लेकिन लगातार आपको घेर रहा है। अगर आप 9 साल की योजनाएँ गिना रहे हैं तो वो 9 साल की विफलताएँ गिना रहा है। इसको चुनौती मानते हैं कि विपक्ष को भारतीय जनता पार्टी का कुछ भी हजम नहीं होता, इसके पीछे की वजह क्या देखते हैं?
ऐसा वो एक भी कंक्रीट विफलता नहीं बता पा रहे हैं, एक भी। जैसे आज फॉरेक्स रिजर्व सबसे अधिक हमारे देश में है, भारत का सबसे अधिक इतिहास, देश की आज़ादी के बाद सबसे अधिक फॉरेक्स रिजर्व है, इसके बारे में कुछ नहीं बोल पा रहे हैं। आज सबसे अधिक एक्सपोर्ट हो रहा है, उसके बारे में नहीं बोल पा रहे हैं। भारत विश्व की सबसे तेज गति से अर्थव्यवस्था है, उसके बारे में नहीं बोल पा रहे हैं। बोलना चाहिए ना। अगर ग्यारह करोड़ शौचालय बनाने का काम हुआ, अड़तालीस करोड़ बैंक अकाउंट खुला और ऐसे ग्यारह करोड़ घरों में नल से जल दिया गया, पचास करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत का कार्ड देने की व्यवस्था हो रही है, तीन करोड़ से अधिक प्रधानमंत्री आवास योजना बना है, तो उनको बताना चाहिए ना इसमें उन्होंने क्या काम किया। जो यूपीए के काम में के समय में काम होता था, उस काम को कम से कम दस से पंद्रह गुना हर क्षेत्र में बढ़ोतरी हुई है। और यूपीए के समय में केवल और केवल भ्रष्टाचार, करप्शन यही होता था।
अच्छा, rahul gandhi जिस तरीके से बाहर जाते हैं, देश विदेश की यात्रा पर जाते हैं, वहाँ पर प्रधानमंत्री modi के खिलाफ टिप्पणी करना, वो चाहे संसद के उद्घाटन को लेकर हो, अन्य मुद्दों को लेकर हो, क्या वजह है सर?
नहीं, इसे चौंकना नहीं चाहिए। rahul gandhi जी का स्वभाव ही है कि जब जब विदेश में जाते हैं, चाहे चीन जाए, चाहे अमेरिका जाए, चाहे लंदन जाए, वो भारत के नीचा ही दिखाने का काम करते हैं। एक तरफ प्रधानमंत्री modi जी के नेतृत्व में भारत का मान सम्मान बढ़ रहा है, वहीं रा-, rahul gandhi जब भी विदेश जाते हैं भारत के लोकतंत्र के बारे में, भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में निगेटिव बोलते हैं। देश की जनता rahul gandhi जी को ज-, जानती है और इसी प्रकार से उनका स्वभाव ही है, इसलिए उनको स्वीकार नहीं कर रही है।
यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर आप लोग लगातार चर्चा भी कर रहे हैं। आज विधि आयोग ने भी इसको लेकर तमाम धार्मिक संगठन, आम जनता से राय मांगी है। Samajwadi party, अन्य लोग कह रहे हैं भाजपा की फिर से हिंदू मुस्लिम की राजनीति शुरू हो गई, मंदिर मस्जिद की, क्योंकि चुनाव आ रहे हैं।
अरे, हिंदू मुस्लिम की कोई राजनीति नहीं है। यह भारतीय जनता पार्टी के बहुत पहले से मांग रही है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लगना चाहिए। हमारे मैनिफेस्टो में भी ये बात कही गई है। धारा 370, राम मंदिर, धारा 370 समाप्त हो गया, राम मंदिर का भव्य इमारत वहाँ पे मंदिर बनना शुरू हो गया, ट्रिपल तलाक का कानून समाप्त हुआ है। तो ये हमारी मांग मांग नहीं, हमारी प्रतिबद्धता थी। अब धीरे धीरे पूरा किया है। तो यह भी है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होना चाहिए। और आप देखेंगे कई राज्यों ने इसके लिए आयोग भी बना लिया है और व्यापक विचार विमर्श करके करने के बाद जो इस पर निर्णय होगा वो सबको सर्वमान्य होना चाहिए।
एक आखिरी सवाल, विपक्ष जो है वो सर, चाहे मदरसों की जांच की बात करी जाए, सरकार का उद्देश्य है कि मदरसे भी शिक्षित हों, उच्च कोटि के हों, या फिर मदरसों में योग की बात हो जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पे आप लोग आयोजित करने जा रहे हैं, विपक्ष को कुछ भी नहीं हजम होता है। विपक्ष कहता है भारतीय जनता पार्टी सिर्फ वोट बैंक के लिए ये सब कर रही है।
विपक्ष को, चूंकि विपक्ष जब भी राजनीति किया है, जब भी उनको शासन मिली है, तो उन्होंने अपीजमेंट की पॉलिटिक्स की है, तुष्टिकरण की पॉलिटिक्स की है। हमारे समय में सबका साथ सबका विकास, यह मूल मंत्र को लेकर के काम कर रहे हैं। किसी भी प्रकार से किसी भी योजना में जाति धर्म मजहब के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाता है। यह विपक्ष को देखना चाहिए। विपक्ष की सोच अलग है, उनके सोच में खोट है, उनके सोच में तुष्टिकरण की लालच है। हमारे सोच में नहीं, सबके साथ एक जैसा न्याय व्यवस्था होना चाहिए, सबको एक साथ जैसे उनको सुविधाएं मिलनी चाहिए। यह modi सरकार कर रही है।
सहारनपुर का सर एक दारुल उलेम जो है वो वहाँ का बहुत ही तहजीब वाला वो माना जाता है, वहाँ पर ये कहा गया है कि बच्चे अगर अंग्रेज़ी पढ़ेंगे तो उनको निष्कासित कर दिया जाएगा। आपको लगता है कि ये लोग चाहते हैं कि जो मदरसों में पढ़ने वाले बच्चे हैं वो शिक्षित ना हो, इसके पीछे की ये वजह?
नहीं, हमारी सरकार का मानना है कि सभी को जो अपनी भाषा है, मातृभाषा है, उसमें शिक्षा करने की, शिक्षा ग्रहण करने की प्राथमिकता होनी चाहिए। उसके अलावा अगर वो अन्य भाषाओं का जानकारी रखता है तो अच्छा है।
तो क्यों रोक रहे हैं सर ये लोग इनको?
अब उनके बारे में तो उन्हीं से पूछिए, हम क्या कर सकते हैं।
चलिए, बहुत शुक्रिया सर बात करने के लिए। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद थे भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री अरुण कुमार सिंह। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट अरविंद के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.